Hello everyone, इस वीडियो में हम practice set 8 के question solve करेंगे इसमें सिर्फ एक ही question है और question है subtract the numbers in the top row from the numbers in the first column and write the proper number in each empty box यह जो कहते हैं column, जो इस column में जो number है इस number को हमें top row में subtract करना है जैसे यहाँ पे 3 को 3 minus 6 करना है 3 को 9 में minus करना है, जो result दागा वहाँ लिखना है 3 को minus 4 से करना है, फिर result यहाँ लिखना है ठीक है, इस तरह से करना है तो solve करने से पहले एक rule है, पहले वो rule समझ लेते हैं, फिर हम solve करेंगे इसे अब यह जो rule है, इसको ध्यांत समझे है अगर यह समझ गे, question को solve करने में कोई दिक्कत नहीं होगी अगर दोनों नम्बर का sign सेम है, अगर दोनों नम्बर का sign अगर यह से plus plus है, सेम sign है तो उन दोनों नम्बर को add करेंगे और add करके जो number आएगा उसमें sign लगाएंगे जो इन दोनों को common sign है common sign क्या है इन दोनों में प्लस है प्लस ही है जोनों में तो plus का sign लगाएंगे अगर दो number का sign minus minus है ये भी same sign है तो दोनों number को हम add करेंगे ठीक और sign क्या लगाएंगे जो दोनों को sign common sign है minus minus लगाएंगे अब अगर sign opposite है मतलब एक plus है दूसरा minus है तो plus minus है तो इस case पे हम subtract करेंगे अगर एक number का sign plus है दूसरे का minus है तो subtract करेंगे और subtract करके जो result आएगा उसमें sign किसका लगेगा जो large number है जो दोनों में से large number रहेगा उसका sign लगाएंगे sign of large number minus plus यहां भी opposite sign है तो दोनों ही number को subtract करेंगे और sign किसका लगाएंगे हम जो large number है उसका sign लगाएंगे एक चीज़ और कभी-कभी इस तरह कोश्चन आते है 5 minus minus 3 तो देखिए minus minus मैं और यह भी लग देता हूँ plus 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 होता है minus minus plus होता है plus minus minus होता है और minus plus भी minus होता है अगर यहां minus minus है तो यहां पे plus का sign आजाएगा 5 plus 3 ठीक है अगर वही होता है यहां plus यहां minus तो यहां minus का sign आजाएगा तो यह याद रखिए और साथ में याद रखिए कि यह plus plus होता है minus minus भी plus होता है प्लस माइनस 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 प्लस माइनस अगर साइन सेम तो प्लस साइन अपोजिट तो माइनस अब हम लोग कुशन कॉलम में जो नमबर दिये हुए हैं उसको आपको रो के नमबर से माइनस करना है और लिखते चले जाना है जैसे 3 को 6 से माइनस किया यहाँ पे लिखा 3 minus 6 फिर 8 को 6 से minus करेंगे यहाँ पे लिखेंगे minus 3 को 6 से करेंगे minus यहाँ पे लिखेंगे इसी तरह करना है तो start करते हैं 3 minus 6 अब देखे यहाँ पे 3 और 6 का sign opposite है 6 का sign minus है 3 का कोई sign नहीं असका मतलब plus sign है तो जब opposite sign होता है तो क्या करते है, subtract करते है तो जो बड़ा number है उसमें चोड़े number को subtract करेंगे तो 6 में 3 को करेंगे subtract, 3 आएगा अब हम दिखेंगे यहाँ पर large number कौन सा है bigger number कौन सा है, 3 और 6 में बड़ा number कौन है, 6 है इसका sign क्या है, minus तो यहाँ minus लगाती है अब 8 को 6 से minus करना है आपको, 8 minus 6 यह तो direct है, 8 minus 6 2 होता है, 2 लग दिया minus 3 minus 6 minus 3 minus 6 अब देखिए, इन दोनों का sign क्या है same sign है, same sign में हम add करते है 3 plus 6, 9 और sign, जो common sign है, जो दोनों का sign है वही sign लगे गए आपर minus का minus 2 minus 6 minus 2 minus 6 दोनों का sign same है, तो पहले add कर दिते है 2 plus 6, 8 हो गया तो दोनों का common sign है, minus, वह minus लगा देंगे अब इस column के number को इससे minus करेंगे 3 minus 9 देखिए, 3 plus है और 9 का sign minus है, posit sign है तो subtract करेंगे, तो 9 में 3 को subtract किजिए, 6 में लेगा और बड़ा number कौन सा है 9, इसका sign क्या है, minus, ठीका minus लग जाएगा, 8 minus 9 8 plus, 8 का sign plus है, 9 का minus है, तो posit sign है, subtract करेंगे, 9 में 8 को subtract किजिए, 1 मिलेगा 8 और 9 में बड़ा number कौन सा है 9, इसका sign क्या है, minus तो minus लगा देंगे है, आपे minus 3 minus 9 दोनों का sign सेम है, तो पहले add कर दीजिए, 12 दोनों का sign, अब तहां पर common sign क्या है, minus का, तो minus लगा देंगे, minus 2, minus 9 दोनों का sign सेम है, तो पहले add कर दीजिए, 11 जो common sign है, common sign minus है, तो minus लगा देंगे, अब इस तरह आते है, 3 minus minus 4 देखे, 3 करना है, minus, ये minus तो इसका है, तो वो अलग रहे गाई, minus 4 तो ये क्या हो जाएगा, 3 minus minus plus, 3 plus 4, और 3 plus 4 क्या होता है, 7 तो इस 7 हो गया, 8 minus minus 4, 8 minus minus 4 माइनस माइनस प्लस होता है, यहां पे प्लस का sign आजागा बीच में, 8 plus 4, 12 minus 3 minus minus 4, minus 3 minus minus 4, अब देखे, minus 3 minus minus plus 4 अब यहां पे 3 का sign minus है, 4 का sign plus है, तो क्या होता है, सब्च्राट करेंगे, तो 4 में इस त्री करें सब्च्राट करें मिलेगा, 1 मिलेगा, और इन दोने में बड़ा नंबर कौन सा है, 4 का sign क्या है, plus, यहां plus बनोंगे, minus 2 minus minus 4, minus 2 minus minus 4, देखे, minus 2, minus minus plus, plus 4, 2 का sign minus है, और 4 का plus है, तो सब्च्राट करेंगे, और opposite sign है, तो 4 में 2 को सब्च्राट करेंगे, क्या मिलेगा, आपको, 2, और बड़ा नंबर 4 है, तो sign plus है, तो यहां plus लगा दीजिए, इसमें आते हैं, 3 minus minus 5, 3 minus minus 5, minus minus plus, 3 plus 5, 8 होता है, 8 minus minus 5, तो देखे, 8 minus minus plus, 8 plus 5, 13 हो गया, minus 3 minus minus 5, minus 3 minus minus 5, तो minus 3, यह minus minus plus हो गया, अब देखे, इसका sign minus, इसका sign plus, opposite sign है, तो सब्च्राट करेंगे, 5 में 3 को सब्च्राट करेंगे, 2 मिलेगा, बड़ा नंबर 5, इसका sign plus है, तो plus हो जाएगा, minus 2 minus minus 5, minus 2 minus minus 5, minus 2 minus minus plus 5, 2 का sign minus, 5 का sign plus, opposite sign है, तो सब्च्राट करेंगे, 5 में 2 को सब्च्राट करेंगे, आपको 3 मिलेगा, और यहां पे 5 बिगर नंबर है, तो sign plus है, तो plus हो जाएगा, अब इसको 0 से करेंगे, 3 minus 0, किसी भी नंबर को अगर 0 से सब्च्राट करते हैं, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, जो नंबर है, वही आंसर हो जाएगा, 3 हो गया, 8 minus 0, 8 रह जाएगा, minus 3 minus 0, minus 3, minus 2 minus 0, that is minus 2, अब आते हैं इसमें, 3, फिर minus sign, और यहां पे plus sign है, plus 7, तो देखिए, 3, minus plus क्या होता है, minus 3 minus 7, अब यहां पे 3 का sign plus है, 7 का minus है, तो क्या करेंगा, subtract करेंगा, opposite sign है, तो 7 minus 3, 4 होता है, यहां पे 7 bigger number है, और इसका sign minus है, दिया, minus लगा देंगे, minus 4 होँआ, 8 minus plus 7, 8 minus plus 7, minus plus minus, 8 minus 7, ठीक है, यह सिंप्ली है, 8 minus 7, 1 हो जाएगा, यह, minus 3 minus plus 7, minus 3 minus plus 7, तो minus 3 minus plus minus, अब दोनों का sign सेम है, तो पहले इसको add करेंगे, 3 plus 7, 10, और जो common sign है, common sign minus है, यहां पे तो minus लग जाएगा, minus 2 minus plus 7, minus 2 minus plus 7, तो minus 2 minus plus minus 7, दोनों का sign सेम है, तो पहले add करेंगे, और जो common sign है, लगा देंगे, minus 9, अब बचाएगे, 3 minus minus 8, यह क्या हो जाएगा, 3 minus minus plus, 3 plus 8, तो simply 11 होता है, 8 minus minus 8, 8 minus minus 8, minus minus plus 8 plus 8, 16 होता, minus 3, minus minus 8, देखें, minus 3 है, minus minus plus, तो 3 का sign minus 8 का sign plus, अपोजिट साइन है, अब जाएगा, तो 8 में 3 को subtract करेंगे, 5, 8 bigger number है, plus sign है, तो plus sign लगेगा, minus 2, minus minus 8, minus 2, minus minus 8, तो minus 2, minus minus plus, अपोजिट साइन है, सब्च्राइट करेंगे, तो 8 में 2 करेंगे, तो 6 बचेगा, और 8 bigger number है, तो plus sign 6, अब यह लास्ट बचेगा, 3 minus minus 3, 3 minus minus 3, 3 minus minus plus, 3 plus 3, that is 6, 8 minus minus 3, 8 minus minus 3, 8 minus minus plus, 8 plus 3, equals to 11, minus 3, minus minus 3, minus 3, plus 3, sign opposite है, वैसे, एक plus है, एक minus है, तो दोनों नम्मर सेम है, तो 3 minus 3, 0, minus 2, यह लास्ट है, minus 2, minus minus 3, तो minus 2, minus minus plus, दोनों का sign opposite है, सब्च्राइट करेंगे, 3 में 2 को सब्च्राइट करेंगे, 1 आएगा, और 3 का sign 3 bigger number है, तो sign plus है, तो plus करेगा, इस तरह से आपका यह question solve हो गया, कोई doubt है, comment section है, पूछे जो आप जरूर मिलेगा, वीडियो अच्छा लगा, like से जरूर कीजे, thank you very much,